तो दिल्ली चुनाव का सब कुछ शबाब पर है, आरोप प्रत्यारोपों का दौर है। सभी ये बात कह रहे हैं और कर रहे हैं कि भाई दिल्ली में आखिर सरकार किसकी बनेगी, मेजॉरिटी किसको आएगी, क्या ये Aam Aadmi Party का वो बेहतरीन चुनाव होगा जो उसको हमेशा के लिए सियासत में स्टैब्लिश कर देगा पूरी तरह से, एक चुनाव जीतने के लिहाज से, एक चुनाव को अपने कब्जे में करने के लिहाज से, क्योंकि पिछली बार उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया था लेकिन चुनाव नहीं जीता था, सरकार कांग्रेस के समर्थन से बनाई थी। या बीजेपी, जो कि नरेंद्र मोदी की सरकार दिल्ली में है, बाउंस बैक कर सकती है, यानी कि अच्छे दौर से चल रही है। बीच में कहा गया कि बीजेपी कमजोर हो गई है दिल्ली के चुनाव में, उस स्थिति से पलटकर घूमकर ज्यादा ताकतवर स्थिति से बीजेपी आ सकती है। बहुत सारे सवाल है। अब इन सबके बीच तमाम किस्म के आरोप लग रहे हैं, तमाम किस्म के प्रत्यारोप लग रहे हैं। मीडिया की एक बहुत बड़ी प्रेजेंस है दिल्ली के इन चुनाव में, हम सब इस बात को मानते हैं, लेकिन मूलतः मैं अब इस बात को मानने लगा हूं कि जो भी तस्वीर स्पष्ट होगी वो स्पष्ट होगी अब 10 तारीख को जब दिल्ली के नतीजे आएंगे, 7 तारीख को वोट पड़ने के बाद। औपचारिक तौर से कैंपेन खत्म हो चुका है, जो चुनाव का प्रचार होता है वो खत्म हो चुका है। फिर भी लोग अपनी बात कहेंगे, अपनी बात रखेंगे। इन सब में एक नया मसला जो है वो सामने आया है कि क्या शराब जो है वो इस्तेमाल होगी वोटर्स को अपनी तरफ लुभाने के लिए। एक बात मैं आपको जरूर बता दूं कि बड़े पारंपरिक तौर पर बहुत पहले से ये बातें हमेशा कही जाती रही हैं, उठती रही हैं कि वोटर्स को आखिरी दौर में अपनी तरफ खींचने के लिए शराब या बाकी चीजें उनको मुहैया कराई जाती हैं, पैसे दिए जाते हैं। सब आरोप भारतीय सियासत में बहुत बार लग चुके हैं, तो ये कोई नई बात नहीं है। जरा Delhi Police के वर्जन के साथ इस स्टोरी को देखिए, क्योंकि इसमें Uttam Nagar में एक warehouse से शराब जो पकड़ी गई है उसमें अंदेशा है पुलिस को कि क्या वो Naresh Balyan जो Aam Aadmi Party के उम्मीदवार है, अंदेशा है, इसको कतई आरोप के हिसाब से ना देखें, उनको उनके लिए किसी किस्म के इंतजाम से जुड़ी तो ही है, वोटर्स को दिमाग में रखते हुए। ये रिपोर्ट देखिए।
दूसरी पार्टियों से खुद को अलग बताने वाली और दूसरों पर रुपए और शराब के दम पर वोट बटोरने के आरोप लगाने वाली पार्टी इन दिनों खुद आरोपों के घेरे में है। Delhi Police का कहना है कि Uttam Nagar में पकड़ी गई 8000 बोतल शराब Aam Aadmi Party के उम्मीदवार Naresh Balyan की हैं, जो पुलिस की जांच में शामिल होने के नोटिस के बावजूद बच रहे हैं।
Uttam Nagar के कैंडिडेट की अगर बात करूं Naresh Balyan को उन्हों, उनको आपने बुलाया था लेकिन उन्होंने अभी तक इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन नहीं की।
मैं चेक कर लूंगा मेरे ख्याल में आज उन्हें फिर बुलाया गया था अगर वो नहीं आएंगे तो फिर कानूनी कार्रवाई उनके खिलाफ की जाएगी।
Naresh Balyan इलाके के निगम पार्षद हैं और विधानसभा में Aam Aadmi Party के उम्मीदवार के तौर पर चुनाव प्रचार में जुटे हैं। जिस गोदाम से शराब मिली वहां कोई बोलने को तैयार नहीं। बालियान कह रहे हैं कि इस गोदाम से उनका कोई लेना देना नहीं, वो इस पूरे मामले को साजिश करार देते हैं। Naresh Balyan का कहना है कि पुलिस को जवाब दे दिया गया है कि चुनाव के बाद वो जांच में शामिल होंगे।
कुछ आरोप नहीं है, इसका जवाब जनता 10 तारीख को दे देगी। पूरी दिल्ली में भाजपा कांग्रेस की मिली भगत है और 10 तारीख को जवाब दे देगी पब्लिक।
हैरानी की बात यह है कि ऐसे मुद्दों पर बढ़ चढ़ कर बोलने वाले आपके नेता भी इस मामले पर चुप हैं, जबकि विपक्ष लगातार निशाना साध रहा है।
शराब के विस्तृत रूप में बंटवारी हो रही है और आखिरकार जिस विषय के ऊपर बार बार बीजेपी के ऊपर टूट पड़ रहे थे, कम्युनल पोलराइजेशन, उसमें जोड़ने वाले कौन है? Aam Aadmi Party के समर्थक।
Delhi Police के मुताबिक उसके पास इस बात के सबूत हैं और उसने मामले की जानकारी चुनाव आयोग को भी दे दी है।
10 तारीख को आप देख लेना, जवाब आ जाएगा सारी चीजें।
एक तरफ Delhi Police अपने दाव पर डटी है तो वहीं Naresh Balyan इसे साजिश करार दे रहे हैं। आखिर किसके दावे सच्चे हैं, इसका फैसला आने वाले वक्त में होगा। नई दिल्ली से सजीलाल के साथ आशीष भार्गव, NDTV India.
दो बातें यहाँ पर, पहले मैं आपको अपने हमारे साथ विजय गोयल साहब मौजूद हैं जो कि भारतीय जनता पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं, संजय सिंह जी मौजूद हैं जो कि Aam Aadmi Party को रिप्रेजेंट करते हैं और इस मसले पर रिपोर्ट कर रहे आशीष भार्गव मेरे साथ हैं और बीजेपी जो चार्ज लगा रही है उस पर बात करने के लिए, जैसे कल मेरे साथ थे अखिलेश, आज भी मेरे साथ अखिलेश शर्मा मौजूद है। आशीष, सबसे पहले आपकी रिपोर्ट है, आपसे ही बात करूंगा, आपके अपने ऑब्जर्वेशन, क्योंकि आपकी रिपोर्ट इस बात को बता रही थी कि अभी तक हर चीज में अपने को बेदाग करार देने वाली Aam Aadmi Party के व्यक्ति से जब आपने प्रश्न पूछा तो मैंने इसको हाथ से लिख लिया कागज पे, चुनाव के बाद वो जांच में साथ आएंगे, तो सभी चुनाव के बाद जांच में साथ आना चाहेंगे। सवाल तो ये उठता है कि अभी उन पर आरोप लगाया और उन्होंने आपसे बताया कि इस warehouse में रखी शराब से मेरा कोई मतलब नहीं है। क्या ये फिर भी Aam Aadmi Party की संस्कृति पर सवाल उठाता है? आशीष।
जी देखिए, कुल मिलाकर जब ये शराब पर छापा पड़ा था, क्राइम ब्रांच की ये सूचना थी और क्राइम ब्रांच ने लगातार इस मामले की सूचना लोकल पुलिस को दी, इसके साथ साथ चुनाव आयोग की भी दी थी और पूरी एक टीम ने मिलकर ये छापा मारा था और करीब 8000 से ज़्यादा बोतल वहां से शराब की बरामद की गई थी जो हरियाणा से लाई गई थी। और पुलिस को जो उस समय सूचना मिली थी वो ये मिली थी कि ये जो गोदाम है वो Naresh Balyan का है। हालांकि पुलिस वेरीफाई कर रही है, बहुत सारे कौन से जांच इसकी कर रही है, कागजात निकाले जा रहे हैं, बिजली के मीटर किसके नाम पर हैं, तमाम चीज़ें जो हैं वो निकाली जा रही हैं। लेकिन सवाल फिर भी ये है कि जिस तरीके से आज हमने बहुत कोशिश की कि जो बड़े नेता हैं Aam Aadmi Party के वो इस मुद्दे पर अपनी बात रखें, लेकिन किसी ने बात नहीं की। हालांकि Naresh Balyan इस बात पर अड़े हैं, उन, उनका ये कहना है कि सात फरवरी के बाद वो जाएंगे पुलिस के पास। अभी वो चुनाव में बिजी थे।
ठीक है, आपने कहा कि आपने बड़े नेताओं से Aam Aadmi Party के बात करने की कोशिश की, उनमें से एक उनके पुराने साथी और उनका बड़ा और पुराना चेहरा हमारे साथ संजय सिंह मौजूद है। संजय सिंह, आशीष भार्गव हमारे जर्नलिस्ट ने आपके बड़े नेताओं से बात करने की कोशिश की इस मसले पर, वो रिस्पॉन्ड आशीष के हिसाब से नहीं कर पाए। आप कृपया आशीष को रिस्पॉन्ड करेंगे कि ये शराब का Naresh Balyan का मसला क्या है। प्रश्न आपसे आशीष भी पूछ सकते हैं मेरे अलावा, प्लीज संजय जी।
पहली बात तो ये कि आशीष भार्गव जी ने किससे संपर्क किया वो बता सकते हैं। मैं आज दिन भर अपने कार्यक्रमों में था, सब बाकी लोग भी अपने अपने कार्यक्रमों में रहे और इस सवाल से भागने का तो कोई प्रश्न ही नहीं उठता।
हम्म।
पहले दिन ही ये खबर एक ट्वीट के माध्यम से एक अखबार में आई, उसके बाद उसको मीडिया ने उठाया, फिर इस पे हम लोगों ने प्रत्याशी से सहित वहां मौके पे जो अपने वॉलंटियर्स कार्यकर्ता सबसे जांच कराई।
हम्म। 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 हम्म।
इस शराब से, इस पांच हजार बोतल से Aam Aadmi Party के प्रत्याशी का दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है।
हम्म।
मुकेश बाल्यान नाम का व्यक्ति है जिसको Naresh Balyan बता के प्रचारित किया जा रहा है।
हम्म।
दूसरी बात, आपको लगता है कि जब गृह मंत्री भारतीय जनता पार्टी के बैठे हैं, पुलिस आज की तारीख में बीजेपी के इशारे में बहुत छोट, छोटे छोटे मामलों की मैं बताऊं, Uttam Nagar में कल हमारी एक महिला कार्यकर्ता को मार दिया गया, उसके बावजूद हमारे विधायक को डिटेन कर लिया गया।
हम्म। हम्म।
आज हमारे कुछ साथियों को संसद मार्ग थाने में डिटेन कर लिया गया। ये लगातार हो रहा है दिल्ली में। तो क्या अगर दूर दूर तक कोई इन्वॉल्वमेंट होता तो हमारे प्रत्याशी को बख्श देते?
हम्म।
वहां अभी भी पुलिस जो है, वहां का एसीपी वो एरिया का वो दबाव बना रहा है कि Naresh Balyan के खिलाफ बयान दे लोग। ये एक प्रकार की साजिश है, ये पहले दिन से हम लोग कह रहे हैं। Election Commission का इस पे क्लैरिफिकेशन आ गया है कि नहीं, इस मामले का Naresh Balyan जो Aam Aadmi Party का प्रत्याशी, उससे कोई लेना देना नहीं है। फिर भी इसी बात को वो पुलिस वाले आके एक प्रमाण तो दें कि हाँ ये शराब इनकी है, एक प्रमाण देने को तैयार नहीं है।
हम्म। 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 आशीष भार्गव, जो कह रहे हैं संजय सिंह Aam Aadmi Party के नेता, क्योंकि दिल्ली के पुलिस कमिश्नर ने इस पर, हाँ संजय आप अपनी बात पूरी कर सकते हैं जी।
और और आरोप लगाने के लिए, आरोप आरोप लगाने के लिए अभिज्ञान जी, आरोप लगाने के लिए मैं कह रहा हूं कि आरोप लगाने के लिए तो आप देख नहीं रहे किस प्रकार का आरोप लग रहा है। कोई कह रहा है पाकिस्तान से पैसा आ रहा है, कोई कह रहा है बांग्लादेश से पैसा आ रहा है, कोई अब ये कुछ भी कह सकते हैं, नक्सलवादी कह रहे हैं, बाजारू कह रहे हैं, जो मन में आ रहा बक रहे हैं। तो जिसको जो कहना है उसके कहने पे हम कोई रोक नहीं लगा सकते। जहां तक Aam Aadmi Party के प्रत्याशी का सवाल है, इस शराब से कोई लेना देना नहीं है, बल्कि हम तो खुद शराब पकड़वाने के अभियान में लगे हुए हैं, पैसा पकड़वाने के अभियान में लगे हुए हैं। पिछली बार भी हमने मेहरौली में बीजेपी के दफ्तर से शराब पकड़वाई थी जो इनके प्रत्याशी थे।
ठीक है आशीष
जी देखिए, सवाल ये है कि पिछले चार दिनों से इकतीस जनवरी की ये घटना है, Delhi Police लगातार ये बयान दे रही है। खुद कमिश्नर जो बी एस बस्सी हैं वो कैमरे के सामने रोज बोल रहे हैं कि आज हमने नोटिस किया है। तीन बार नोटिस जा चुका है नरे, Naresh Balyan को, लेकिन अभी तक वो पुलिस की जांच में शामिल नहीं हुए हैं। पुलिस का ये कहना है कि उनके पास काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो इशारा करती हैं कि जो शराब है वो Naresh Balyan की ही है, उन्हीं ने मंगाई थी। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ ये है कि हम भी ये नहीं कह सकते क्योंकि सबूत क्या है इनका खुलासा पुलिस ने नहीं किया और किस तरीके से जांच पुलिस कर रही है ये हम नहीं कह सकते। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि कोर्ट पुलिस ये कह रही है सहयोग नहीं हो रहा जांच में, Naresh Balyan आ नहीं रहे हैं, तीन बार नोटिस पुलिस कर चुकी है और अब पुलिस का ये कहना है कि वो लीगल एक्शन पर विचार कर रही है कि अगला कदम क्या उठाया जाए।
ठीक है संजय, आप रिस्पॉन्ड करिए, फिर मैं विजय गोयल जी और अखिलेश के पास आऊंगा। वो साफ साफ कह रहे हैं कि वो नोटिस को रिस्पॉन्ड।
आशीष जी, आशीष जी, ये रिपोर्ट करना आपने जरूरी नहीं समझा कि वहां के पांच लोगों को थाने में बुला के पीटा गया।
हाँ संजय प्लीज।
ये रिपोर्ट आपने करना जरूरी नहीं समझा कि वहां लोगों के ऊपर दबाव बनाने की कोशिश की जा रही। इस सच्चाई को भी एक बेहतर रिपोर्टर के नाते मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि आप कृपा करके वहां जाइए और जमीनी हकीकत पता कीजिए कि किस प्रकार से।
नहीं नहीं नहीं, एक, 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 एक मिनट संजय, संजय आप अपना पॉइंट रख रहे हैं, आप अपना एक, एक, एक मिनट, ए, एक मिनट, हाँ मेरा थोड़ा सा आपसे इस बात पर अनुरोध होगा कि आशीष भी अपना पॉइंट रख रहे हैं, आप भी अपना पॉइंट रख रहे हैं।
आशीष जी, आशीष जी, क्रिस, हाँ
आशीष सिर्फ ये प्रश्न आपसे पूछ रहे हैं कि दिल्ली के पुलिस कमिश्नर ये कह रहे हैं कि आपने ये स्थापित कर दिया और साफ साफ कहा कि इस कोई भी शराब ये जो Uttam Nagar के गोडाउन में पकड़ी गई है इसका Naresh Balyan जी से कोई लेना देना नहीं। हम आपकी बात को जिसे कहते हैं ना ऑन द फेस वैल्यू, कैमरे पे आप कह रहे हैं उसको लेकर उसके हिसाब से चल रहे हैं।
जी हाँ,
आशीष आपसे सिर्फ ये सवाल पूछ रहे हैं कि फिर Naresh Balyan जांच में सहयोग क्यों नहीं दे रहे हैं? ये Delhi Police उनसे कह रही है एक, एक जर्नलिस्ट के तौर पर, एक रिपोर्टर के तौर पर।
उसी का
जी
मैं मैं वही तो पूछ रहा हूं ना, वो उसका उसकी वजह यह है कि पांच लोगों को जबरदस्ती थाने में, ये सूचना मेरे पास है, वो आशीष जी के पास नहीं होगी। पांच लोगों को जबरन थाने में बुला के मारा गया, पीटा गया, उनसे बयान हमारे प्रत्याशी के खिलाफ दिलवाने की कोशिश की गई। इस हकीकत को जानिए और इसी कारण से हमारे वकील गए और जो एक लीगल तरीका होता है उस नोटिस का जवाब दिया है वहां।
हम्म
जो जितनी बार बुलाएंगे थाने में जाने में कौन सा डर है, हम कमिश्नर के पास चले जाते हैं।
तो ठीक है, आप आपके हिसाब से, आपके हिसाब से ठीक है, आप अपने आपने अपना पॉइंट रखा, आपके हिसाब से उनको जांच में कोई सहयोग देने की अभी आवश्यकता नहीं है। संजय जी आपके हिसाब से
मेरे हिसाब से जांच में सहयोग देने का यही तरीका है कि उनकी नोटिस का जवाब वकील के माध्यम से थाने को, पुलिस को दे दिया गया है। अगर कमिश्नर बुलाना चाहेंगे कल उनके यहां चले जाते हैं, कोई डर थोड़ी पड़ा हुआ है।
ठीक है, अगर कमिश्नर बुलाना चाहेंगे तो। आशीष, मैं वापस आऊंगा आपके पास। अखिलेश जी और विजय गोयल साहब हमारे साथ।
लेकिन उस थाने उस थाने और एसीपी पे कतई भरोसा नहीं है।
विजय गोयल, ठीक है, संजय सिंह आपने अपना,
वो एकदम मिले हुए लोग हैं वहां के बीजेपी प्रत्याशी से।
ठीक है संजय जी, मैं वापस आऊंगा। आशीष भार्गव हमारे जर्नलिस्ट हैं और मैं उनकी बात पर रहूंगा।
आपको मैं बता दूं संजय सिंह जी कि इस मामले इस इस अभियान आपको मैं बता दूं, आप थाने और पुलिस एसी पे भरोसा ना करें वो अलग बात है।
हाँ आशीष बोल रहे हैं कुछ,
इस मामले की जांच क्राइम ब्रांच कर रही है और क्राइम ब्रांच ने ही नोटिस भेजा है इस मामले की जांच में शामिल होने के लिए, ना कि लोकल पुलिस ने। और इस केस की जो एफआईआर है वो क्राइम ब्रांच ने दर्ज की है।
मैं आपको बता रहा हूं कि लोकल पुलिस ही इस मामले, इस पूरी जांच को
और
चलिए ठीक है, एक ए, ए, एक मिनट, मेरे, मेरे, मेरे साथ दो लोग और हैं, मैं वापस आऊंगा।
लोकल पुलिस प्रभावित कर रही है। मैं वही तो बता रहा हूं। आप आप आशीष जी, आरओ, आज आरओ ने, आज आरओ ने खुद पुलिस को लिखा है चिट्ठी,
मैं इसी मस मैं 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 विजय गोयल साहब को यहां लाना चाहता हूं क्योंकि बीजेपी भी इसमें जो है मोरालिटी वाले एस्पेक्ट को लेकर आम आदमी पार्टी से सवाल पूछ रही है।
आज आरओ ने लिखा है चिट्ठी, वो भी देख लीजिएगा।
विजय गोयल जी, अब आप लोग कह रहे हैं कि देखिए ये लोग मिस्टर क्लीन बनते थे सियासत के, ये वैसे नहीं है। वो कह रहे हैं वो किसी भी तरह से इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि उनके कोई भी प्रत्याशी जो है वो शराब रखकर या कहीं रखवाकर बांट रहे हैं वोट हासिल करने के लिए। विजय जी,
अभिज्ञान चुनाव चल रहे हैं जी, कोई भी आप आरोप लगाएंगे तो Aam Aadmi Party उसको जाहिर तौर के ऊपर साफ तौर से नकारेगी। उनको कोई चुनाव हारने थोड़ी है जाके। जब इन्होंने कस्में खाई तो वो भी साजिश थी, जब इन्होंने झूठ बोले वो भी साजिश थी, जब इनके दो करोड़ रुपए पकड़े गए वो भी साजिश थी। अब जब शराब पकड़ी गई है, पुलिस कमिश्नर स्वयं बयान दे रहे हैं तो पुलिस वाले भी मिले हुए हैं, एसीपी भी मिला हुआ है, क्राइम ब्रांच भी मिला हुआ है। कल अगर ये कहेंगे तो कहेंगे जी पुलिस कमिश्नर भी मिला हुआ है, और कल कोई जज का फैसला आ गया तो ये कहेंगे इनकी सरकार है, जज भी इन्होंने खरीद रखे हैं जी। तो इसलिए कह देना बहुत आसान है, किंतु सबसे बड़ी बात यह है पब्लिक के अंदर क्या मैसेज है। पब्लिक के अंदर मैसेज ये है, जो आदमी ये कहती थी हम दूसरी तरह की पार्टी हैं, उनके बारे में जनता के सामने एक असलियत जरूर है कि भी ये कहते कुछ हैं करते कुछ हैं। तो जो शराब पकड़ी गई है Uttam Nagar से, और Uttam Nagar से नहीं, हमें तो जगह जगह से सूचनाएं आ रही हैं कि कहां कहां पर Aam Aadmi Party किस तरह से पैसा वितरित कर रही है, कैसा शराब वितरित कर रही है। अब हम तो इस बात को नहीं कह रहे ना कि भाई ये शराब पकड़ी गई जी, ये ये तो पुलिस की ही जांच है।
यही अफवाह फैलाने का काम है आप लोगों का।
पर जब आप पुलिस की जांच कहते हैं तो ये कहते हैं पुलिस आपकी है। तो इनको किस तरीके से संतुष्टि मिलेगी वो मुझे नहीं समझ आता। जब दो करोड़ के चेक आ जाते हैं तो उसके बारे में कहते हैं हमने चेक से पेमेंट ली, मानो चेक से पेमेंट लेना सारी इलीगल होती है। कहते हैं हम पैन नंबर देते हैं, अरे जब चेक होगा तो बैंक होगा, बैंक होगा तो पैन नंबर भी होगा, इसमें कौन सी बड़ी बात है। सवाल यह है कि जो जिन कंपनियों के अंदर किसी भी प्रकार का कोई प्रॉफिट नहीं है, जिस जो कंपनियां एग्जिस्ट नहीं करती, झुग्गी झोपड़ी में जाके एग्जिस्ट करती हैं, उन कंपनियों से आपने चेक ले लिए तो उसके लिए कहते हैं हमें जेल भेज दो, जेल भेज दो तो भाई हमें हीरो बना दो। इनको मालूम है दस तारीख से पहले कानून अपने हिसाब से कार्रवाई करेगा।
अरे आपकी आपकी बात पूरी हो गई हो तो मैं अपनी बात दूं।
जी जी।
तो इसलिए मेरा ये कहना यह है कि भाई इस तरीके से आरोपों को इनको तो डिनाई करना ही है, चाहे वो टेलीविजन पे पूछो, चाहे सार्वजनिक स्थान पे पूछो, चाहे कहीं पर भी पूछो।
देखिए अभिज्ञान जी, देखिए निराधार आरोप लगा रहे हैं, पूरी तरह से निराधार आरोप मत लगाइए इस तरह से।
तो इसलिए मेरा ये कहना है,
ठीक है, एक एक मिनट संजय संजय आप जब आप जब बोल रहे थे, संजय संजय मैंने आपको पूरे समय दिया, अखिलेश भी मेरे साथी यहां पर मौजूद है, आपको पूरा समय दिया, आप रिस्पॉन्ड करिए विजय गोयल जी को, उनको
अभी तो मैं तो आपके बीच में नहीं बोला एक बार भी, आप आपके बीच में तो मैं एक बार भी नहीं बोला। अभी बिल बिलाने की क्या जरूरत है जी? ये ये आरोप लगाना सिर्फ
नहीं, आप बिलबिला के कुछ भी बोले जा रहे हैं।
बोलने दीजिए।
तो हमें हमें बोलने नहीं देंगे ये। और वैसे इनके पास सब चीजें पता है कि कौन सी थाने के अंदर कौन सा रखा है, पर पर जब इनके नेताओं से पूछा कि भाई आके डिनाई कर दो, जो इनके कैंडिडेट हैं वो पुलिस से कॉपरेट नहीं करेंगे।
नहीं नहीं संजय, आप उनको रिस्पॉन्ड करिएगा, मैं पूरा समय दूंगा, लेकिन उनको बोलने दीजिए अभी। हाँ जी विजय जी।
अरे पुलिस ने जब नोटिस भेज दिया तो वो कॉपरेट करने के लिए भेजा, तो उन्होंने कहा जी हम वकील के थ्रू नोटिस देंगे। तो मैं तो नहीं समझता ये इस यहाँ पर चैनल पर बैठ के किसी किसी भी तौर से हाँ करने वाली हैं। और इनसे ज्यादा तो हम इनके उम्मीदवारों को जानते हैं, इन्होंने आधे से ज्यादा उम्मीदवार क्यों बदले हैं ये भी समझ लें कि आधे से उम्मीदवार बदलने की जरूरत क्यों पड़ गई थी, इनके पास उम्मीदवार नहीं थे, बाहर से लेने की उम्मीदवार क्यों जरूरत पड़ गई थी। तो उसका सबका कारण ही ये था कि इनको पता ही नहीं है जल्दी जल्दी के अंदर कौन उम्मीदवार क्या है। किंतु टेलीविजन के ऊपर बैठकर आप इनसे कहेंगे किसी बात को स्वीकार करो, मैं नहीं समझता कोई स्वीकार करने वाले हैं। ये जो दूध के धुले बनते हैं वो दूध के धुले नहीं है।